Hello good morning friend this is Ankita इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी लैंग्वेज डेवलपमेंट के बारे में। पेडागोजी का बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। मैं ज़्यादा इधर उधर ना घूमते हुए सीधा ही उसी पॉइंट को पकड़ूँगी जहाँ से क्वेश्चन आते हैं और ये आपको बताऊँगी कि कैसे क्वेश्चन आते हैं और कैसे उनको अटैम्प्ट करना है। डिस्कशन भी रहेगा, पूरा डिटेल में आपको समझाया जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले कहूँगी please subscribe the channel playlist में जाइए। पेडागोजी के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पड़े हुए हैं टर्मिनोलॉजी भी है, बहुत अच्छे से समझाया गया है, इसमें आपका ही बेनिफिट है। टॉपिक वाइज करंट अफेयर भी वहाँ पे अवेलेबल है एंड अपकमिंग वैकेंसीज के बारे में भी नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम डलती रहती है। तो आज हम बात करेंगे लैंग्वेज डेवलपमेंट के बारे में। लैंग्वेज डेवलपमेंट से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आ, कुछ एक टर्म्स इससे रिलेटेड होती है, वहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और दूसरा कि स्टेजेस ऑफ लैंग्वेज एक्विजिशन से क्वेश्चन आता है। सबसे पहले जो स्टेज आती है लैंग्वेज डेवलपमेंट की, उसको प्री लैंग्विस्टिक स्पीच कहते हैं। प्री का मतलब होता है पहले, लैंग्विस्टिक का मतलब होता है लैंग्वेज। तो मतलब लैंग्वेज से पहले की जो स्टेज होती है that is pre linguistic speech होती है। ये स्टेज जो होती है थ्री वीक से लेके तीन मंथ के बीच में चलती है। यहाँ पे कुकिंग, बबलिंग, बैबलिंग बच्चा जो करता है। अब कुकिंग और बैबलिंग क्या होता है, जैसे बच्चा एक साउंड निकालता है, माँ पा ऐसे कुछ साउंड निकालता है बच्चा, उसको कुकिंग या बैबलिंग कहते हैं। बैबलिंग होता है जैसे बा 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 माँ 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 ऐसे वर्ड बच्चा बोलता है। और इसकी डेफिनेशन बैबलिंग किस तरह से होती है, एक स्पीच स्पीच लाइक साउंड होता है, मतलब वो कुछ बोलने की कोशिश कर रहा है लेकिन वो साउंड मीनिंगलेस है क्योंकि वो बोल नहीं पा रहा है। दूसरा आता है जेस्चर। बच्चा जब एक साल का होता है तो एक साल मतलब बारह महीने का होता है तो लगभग एक शब्द या दो शब्द बोल पाता है और ज़्यादातर उसके फेस ही फेस के एक्सप्रेशन ही रहते हैं। The third one is a linguistic speech होता है। लैंग्विस्टिक स्पीच जो होता है यहाँ से क्वेश्चन बनता, वो वन ईयर में होता है। लिंग्विस्टिक स्पीच बच्चा कौन सी ईयर ईयर में गेन करता है, तो आंसर होगा आपका वन ईयर में, मतलब ट्वेल्व मंथ में। ठीक है। फॉर एग्जाम्पल लिंग्विस्टिक स्पीच होता है, जैसे उन्होंने एक सिंपल वर्ड बोला गो, तो बच्चे का मतलब होता है गो का मतलब कि आपको जाना चाहिए, you can go, या मतलब होता है कि आप यहाँ से जाओ, या फिर उसका मतलब होता है कि गो मतलब मुझे बाहर जाना है। वो सिर्फ एक शब्द बोलता है, उस शब्द का मतलब होता है उस एक सिंगल शब्द में ही उस बच्चे का पूरा जो फीलिंग होती है वो छुपी होती है। ठीक है, तो ये कब होता है, लगभग वन ईयर में होता है। और जो क्वेश्चन आता है वो कैसे आता है, होलो फ्रेज क्या होता है, what is holo phrase. Holo phrase होता है a single word that convey a complete thought, एक सिंगल शब्द जो पूरी बात को रखता है। जैसे बच्चे ने बोला गो, तो उसकी माँ या पापा जो भी उसकी फैमिली सराउंडिंग होती है वो समझ जाते हैं कि गो का मतलब इसका है कि मुझे बाहर जाना है। ठीक है, तो ये होता है होलो फ्रेज।
नेक्स्ट है टेलीग्राफिक स्पीच। ये कब डेवलप होती है टेलीग्राफिक स्पीच? ये 18 से 24 मंथ के बीच में होती है, मतलब एक साल के बाद से शुरू होती है और दो साल तक ये लगभग चलती है, ठीक है। तो यहाँ से क्वेश्चन कैसे बनता है टेलीग्राफिक स्पीच से? टेलीग्रा समटाइम <clears throat> घुमा के क्वेश्चन करेगा तो टेलीग्राफिक स्पीच पूछ लेगा, लेकिन अगर ऐसे मैक्सिमम जो कॉमन क्वेश्चन है वो ये है फर्स्ट सेंटेंस किस एज में, जो बच्चा है कंप्लीट सेंटेंस किस एज में बोलना शुरू करता है, तो ये हुआ आपके पास 18 से 24 महीने के बीच में जो बच्चा है वो फर्स्ट सेंटेंस अपना क्लियर क्लियर करता है। जैसे पापा वर्क, ये एक सेंटेंस ही हुआ क्योंकि एक से ज्यादा वर्ड है, पापा वर्क, ठीक है। Baby cry, no watch TV for example, ये इसके एग्जाम्पल है। तो क्वेश्चन क्लियर होगा आपके पास कि बच्चा फर्स्ट सेंटेंस कब क्लियर करता है, at the age of 18 to 24 month. The next one is a vocabulary increase. Vocabulary बच्चे की कब बढ़ती है और यहाँ से कैसे क्वेश्चन आते हैं? तो देखिए चाइल्डहुड में वोकेबलरी, चाइल्डहुड वो टाइम पीरियड होता है जहाँ बच्चे की वोकेबलरी इंक्रीज होती है। तो पहला एमसीक्यू यहाँ से बनता है कि बच्चे की वोकेबलरी कब इंक्रीज होती है। तो आपके पास आ गया इन्फेंसी, चाइल्डहुड एंड एडोलेसेंस। तो आपको पता है कि चाइल्डहुड में वोकेबलरी इंक्रीज होती है। जो कॉमन क्वेश्चन पूछा जाता है वो पूछा जाता है कि क्रूशियल डेवलपमेंट ऑफ वोकेबलरी कब होता है, मतलब बच्चे की वोकेबलरी बहुत तेजी से कब बढ़ती है। तो चाइल्डहुड भी आपके पास दो तरह के होते हैं, एक अर्ली चाइल्डहुड होता है, एक लेटर चाइल्डहुड होता है। तो जो अर्ली चाइल्डहुड होता है, स्टार्टिंग पीरियड ऑफ चाइल्डहुड होता है, उसमें बच्चे की वोकेबलरी बहुत तेजी से बढ़ती है, जिसको फर्स्ट मैपिंग भी कहा जाता है, ठीक है। और अर्ली चाइल्डहुड का टाइम पीरियड होता है तीन से छः ईयर, ओके। तो यहाँ से एमसीक्यूज आप समझ गए होंगे कि अर्ली चाइल्डहुड में बच्चे की वोकेबलरी बहुत तेजी से बढ़ती है और बहुत एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा गया है। Next one is the pragmatics. Pragmatist का मतलब होता है प्रैक्टिकल अप्रोच। प्रैक्टिकल अप्रोच का मतलब होता है कि जब बच्चा टीनेजर होता है तो आपको पता है टीनेजर कब होता है, eleven to eleven, twelve, thirteen, जहां पे टीन लग जाता है, ट्वेल्व, ठीक है, थर्टीन के बाद मैक्सिमम आपकी टीनेज शुरू हो जाती है। टीन जहां पीछे लगता है स्पेलिंग्स में, वो आपके टीनेजर होती है। और प्रैग्मेटिस्ट अप्रोच क्या होती है, मतलब बच्चा प्रैक्टिकली नॉलेज से उस लैंग्वेज को समझना शुरू कर देता है। उसके बाद प्रॉपर जब वो टीनेज तक रेस्ट टीनेज तक जाता रहता है, वो एटी थाउजेंड वर्ड तक सीख लेता है। तो ये था आपका इम्पोर्टेंट डिस्कशन और मैं अब एक ब्रीफ समरी के आधार पे आपको क्वेश्चन बताऊंगी। ये टेबल कुछ इस तरह से है आपके पास कि at the age of one year vocabulary कितनी सीखता है बच्चा, तो अप्रॉक्स तीन वर्ड तक सीख लेता है। एक साल तक तीन शब्द बच्चा वोकेबलरी के सीख लेता है।
इस टेबल से बहुत क्वेश्चन आए हैं। दो साल तक बच्चा कितने शब्द सीखता है तो 272 वर्ड सीखता है बच्चा दो साल तक एंड तीन साल तक सीखता है 896, फोर ईयर तक सीखता है 1540, ठीक है, 1540, ठीक है, और फाइव ईयर तक सीखता है 2072 एंड सिक्स ईयर तक 2565 वर्ड तक ये सीख लेता है। मैक्सिमम जो क्वेश्चन आया हुआ है तो वो at the age of one year और टू ईयर आया हुआ है और 18 से 24 मंथ के बीच में पूछता है कि 18 से 24 मंथ के बीच में बच्चा बच्चे की कौन सी डेवलपमेंट होती है। तो आपको पता है कि 18 से 24 महीने के बीच में बच्चा अपना फर्स्ट सेंटेंस कंप्लीट करता है। Thank you and have a good day. Please watch the playlist, आपको पेडागॉजी की बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट मिलेगी। Thank you.